नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Coimbra Knight Ck vs Frd के बीच जो खेला जाएगा इस सीएस का टैक्सो आप आप बोल सकते हो पोर्टुगल T10 का ग्रुप बी का पहला मैच। आज सैटरडे से ना ग्रुप बी के मैचेस स्टार्ट होंगे, ये पहला मैच रहेगा और तीसरा मैच में ना और दो न्यू टीम खेलेंगे और उसके बाद जो संडे और नेक्स्ट डे होगा ना उसमें एक और न्यू टीम खेलेंगे। तो कवरेज आपको क्या मिलेगा इस वीडियो में? इस वीडियो में आपको मिलेंगे प्रोबेबल बैटिंग ऑर्डर्स, प्लेयर्स के ECS, ECN और कुछ प्लेयर्स हैं जिनके डोमेस्टिक में थोड़ा सा इंटरेस्टिंग परफॉर्मेंस, जैसे कि मोहम्मद जमान। इन्होंने ना रिसेंटली आठ डोमेस्टिक मैच खेले हैं जहां पे तेईस ओवर डाल चुके हैं अपने और आठ विकेट भी निकाले हैं। मतलब क्या है, ऐसा बॉलर परफॉर्म कर रहे हैं गाइस रिसेंटली डोमेस्टिक में। ये ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट और कुछ इंटरेस्टिंग से फैक्ट्स आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो पूरा वीडियो अगर आप ध्यान से अंत तक देखते हो ना तो आपको एक बेटर टीम खुद अपने से क्रिएट करने का आइडिया मिल जाएगा। बट स्टिल मैं क्या करूंगा, मैं आपको फाइनल अपडेट दूंगा कहाँ पे, टेलीग्राम पे। तो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। Cartaxo T10 Jharkhand women's T20 का फाइनल अपडेट, फाइनल कवरेज आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। मिलेगा गाइस आईपीएल जैसे बड़े मैचेस के अपडेट्स और टीम्स कहाँ पे, टेलीग्राम पे। तो टेलीग्राम फटाफट ज्वाइन हो जाओ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट सेक्शन में जो लिंक है गाइस, सबसे ऊपर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ जो लिंक मिलेगा, लिंक से टेलीग्राम आप ज्वाइन हो जाना फाइनल अपडेट के लिए। अगर लिंक काम नहीं करे तो गाइस थोड़ा केयरफुली सर्च करना, बट केयरफुली करना, एट द रेट लगा के टीम से एफ टी एफ, कहीं पे स्पेस मत लगाना, ठीक है। मैं आता हूँ एनालिसिस में, लाइक करके स्टार्ट रखो। प्रेफर करूंगा डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट सेक्शन वाला लिंक से आप इजीली ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम। तो गुटीरेस क्रिकेट स्टेडियम पोर्टुगल पे खेला जाएगा, जहाँ पे ना आप अगर देखे होंगे बहुत ही कम रन बन रहा है इस सीरीज में। इवन जो बड़े टीम है कौन है, मेरे हिसाब से मालो एक बहुत अच्छा क्लब है जिनके पास इंटरनेशनल प्लेयर है, स्टिल परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे और विकेट ज़्यादा गिर रहे। इसका मतलब क्या है, इस ग्राउंड में थोड़ा सा ट्रिकी है बैटिंग करना। ओवरऑल क्वालिटी क्रिकेट बहुत लो है, तो यहाँ पे और ज़्यादा विकेट गिरते हुए आपको दिखेगा। एक बजे मैच स्टार्ट होगा, आइडियली क्लियर वेदर रहना चाहिए। अगर कुछ खराब अपडेट आया ना वेदर रिलेटेड, मैं आपको दे दूंगा कहाँ पे, टेलीग्राम पे। Pitch guys I think still मैं मानता हूँ कि बैटिंग फ्रेंडली है, बहुत ज़्यादा स्विंग या फिर टर्न नहीं है, बट क्वालिटी क्रिकेट जितना कम होगा उतना ज़्यादा विकेट गिरेगा। ये चीज़ आप हमेशा याद रखना डोमेस्टिक जब आपको खेलना है तो। कोइम्ब्रा नाइट से मैं आपको बता रहा हूँ, probable batting order probably open करेंगे कुलदीप गोलिया, इनके ऊपर बहुत कुछ डिपेंडेंट है। विकास कुमार बहुत ही लेस सिलेक्टेड प्लेयर है गाइस, जो आपको मुझे लगता है ओपन करते हुए दिखेंगे। बहुत ज़्यादा अटैकिंग रेट खेलते हैं, हर बॉल घुमाने का ट्राई करेगा। देख लेना आप लाइव मैच अगर कहाँ पे, फैन कोर्ट में।
पेड्रो मडेरिया वन डाउन खेलेंगे, एंड्रयू विंटर खेलेंगे टू डाउन, नारायण खेलेंगे थ्री डाउन, फिर एमडी जमान और जितेश बालकृष्णन। अब देखो जनता का highly selected allrounder pick Jitendra बल, जितेंद्र बालकृष्णन ना आपको ज़्यादा बॉलिंग करते हुए नहीं दिखेगा, ये बैट्समैन है गाइस, बहुत ही रेयर टाइम पे as a part timer bowling कराते हैं, अदरवाइज बैट्समैन है। और बैटिंग सेक्शन में ना पंडा वाडूप है, गिरीश सिंह है, जो ना एज अ बॉलर खेलते हुए दिखेगा। तो गाइस बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होगा, पूरा वीडियो ध्यान से देखोगे ना तो आप एक बेटर टीम अपने से क्रिएट कर पाओगे। बट मैं जैसे कि बताया आपको फाइनल डेमो टीम मिलेगा टेलीग्राम पे, सिर्फ उनके लिए जिनको टीम बनाना या फिर टी टेन खेलने का एक्सपीरियंस नहीं है उनके लिए। तो अभी आता हूँ मैं एनालिसिस में। कुलदीप घोलिया मस्ट हैव है और डिफरेंशियल कैप वीसी। रीजन क्या है ना, ईसीएस में चौदह मैच तेईस एवरेज तीन सौ पंद्रह रन, ईसीएन में दस मैच में सत्ताईस एवरेज दो सौ बारह रन। ये बड़े टीम से खेलते थे, फिलहाल इस टीम से खेलेंगे, अच्छे प्लेयर है। एंड मेरे हिसाब से जो बिकॉज ओपोनेंट का जो बॉलिंग यूनिट है ना डिसेंट है, बहुत हाई नोट्स नहीं है। ग्राउंड थोड़ा सा बॉलर फ्रेंडली है, जिसके कारण मैं बताऊंगा कि स्मॉल लीग या मिनी जीएल में मत करना, बट जीएल में एज अ कैप वीसी यूज कर सकते हो। एक और रीजन है, विकी से भी आपको पॉइंट देंगे। मोहम्मद जमान डिफरेंशियल पिक, देखो ईसीएस में छः मैच में कुछ नहीं है, ईसीएस में और ईसीएन, ये होगा ईसीएन है, दूसरा वाला ईसीएन रहेगा, मैं ईसीएस लिखा माफ़ी चाहता हूँ। तो ईसीएन में ना बंदे ने ग्यारह मैच में ग्यारह का एवरेज से अस्सी रन बनाया, ऐसा नहीं कि बहुत हाई नोट्स है। बॉलिंग फ्रेंडली ग्राउंड में ऐसे हाई नोट्स ऐसे बैट्समैन को हम लोग यूज़ नहीं कर सकते। बट डोमेस्टिक में इस साल आठ मैच और इस साल आप बोल सकते हो लास्ट साल से आठ मैच में 69 रन बट तेईस ओवर में आठ विकेट। डिफरेंशियल पिक हो सकता है। नंबर ऑफ बॉलर देख लेना, अगर पांच बॉलर ऑप्शन के साथ खेलता है टीम तो ट्राई करो, अदरवाइज मत करो अगर छठा या सातवां बॉलिंग ऑप्शन रहा तो। रवि कुमार डिफरेंशियल पिक हो सकता है। अब देखो रवि कुमार क्या हुआ ना, बेसिकली इनके दो रवि कुमार है, थोड़ा सा नेम कंफ्यूजन है। अगर टॉप ऑर्डर में खेलता है मैं आपको बता दूंगा, मैं आपको बता दूंगा ऑफिशियल प्लेइंग इलेवन देख के तभी लेना, अदरवाइज नहीं लेना, क्योंकि रवि रवि नाम का जो एक प्लेयर है ना डोमेस्टिक में पंद्रह मैच में सत्ताईस एवरेज में तीन सौ पचपन रन इकतीस ओवर में आठ विकेट निकाल के रखा है। बट यहाँ पे है रवि कुमार, मैं अगर आपको कंफर्म बता दूंगा ये अगर ओपन करता है तो ट्राई करो, अदरवाइज मत करो, क्योंकि हमारे पास दूसरे अच्छे प्लेयर्स रहेंगे। पेड्रो मडेरिया दस मैच तीस का एवरेज एक सौ अड़तालीस रन ईसीएस में एक अच्छे प्लेयर है, बट जो बेसिक बात है वो आइडियली आपको ओपन करते हुए ना भी दिख सकता है। Point one, point two bowling बहुत ही कम कराता है, और पॉइंट थ्री मैं मानता हूँ कि ये ग्राउंड गाइस थोड़ा सा ज़्यादा बॉलर्स फ्रेंडली है, तो हम लोग ना एक आधा एक्स्ट्रा बॉलर को इनके जगह रोटेट करके यूज़ कर सकते हैं। देखो मस्ट हैव नहीं है, रोटेशन कर सकते हैं हम लोग, ठीक है, क्योंकि आपको बीस बाईस रन ना कंसिस्टेंट देगा, मतलब ये आपको दस दस से बीस रन ऑलमोस्ट हर मैच में करते हुए दिखेगा। डिफेंसिव खेलता है, बहुत ज़्यादा हाई नोट्स, बहुत बड़े शॉट्स नहीं लगाते, तो विकेट थ्रो करके भी नहीं आते, कुछ ना कुछ पॉइंट मिल जाता है। लवी सैनी बारह मैच में पचपन रन, तीन ओवर दो विकेट, क्या आपको लेना चाहिए? मेरा मानना है मुझे तो नहीं लेना चाहिए। विकास कुमार डोमेस्टिक में ना छः मैच में चौबीस का एवरेज से एक सौ अठारह रन, सॉरी डोमेस्टिक में नहीं ईसीएस में। अब ध्यान देना, कंपेयर करो पेड्रो मडेरिया के साथ, इन्होंने 10 मैच में 148 रन बनाया, इन्होंने 6 मैच में 118 रन। डेफिनेटली रन इनका ज़्यादा लग रहे हैं मुझे पर मैच में, बट एवरेज कम है और एवरेज ज़्यादा है। वही मैंने जो बताया ना, ये आपको विकेट थ्रो करते हुए नहीं दिखेगा। Point one, point two, one down two down अगर खेलेंगे ना, कभी कभार बैटिंग नहीं भी आ सकता है, बट ये आपको आइडियली ओपन करते हुए दिखेगा, बैट घुमाएगा, आउट होगा या फिर रन करेगा। ऐसे वाले प्लेयर है जो रिस्क टेकर है लाइक मी, वो जरूर विकास कुमार को एक आधा जीएल में या फिर डिफरेंशियल बैकअप मिनी जीएल में या फिर बैकअप स्मॉल लीग में ट्राई करना पसंद करेंगे। पंडा वाडू 12 मैच में ना 48 रन, काम नहीं है इनका बैटिंग से, काम है इनका बॉलिंग से, 14 ओवर में 4 विकेट। अब दो चीज़ ध्यान देना, एक है 12 मैच में 14 ओवर, पर मैच में एक ओवर के आसपास, दूसरा है क्या विकेट है 4, मतलब विकेट टेकन नहीं है बट बॉलिंग करा सकते हैं। और guys right arm off spin है पंडा वाडुप। और जो इंपॉर्टेंट बात है, कभी भी कोई भी बॉलर दो से तीन विकेट निकाल सकता है। मैं नहीं मानता कोई भी बैट्समैन हमको 50 से 60 रन करके देगा इस मैच में। तो मुझे लगता है कि एक आधा ही बैट्समैन है, कुलदीप गोलिया जैसे बैट्समैन, मोहम्मद असद, मैं नेक्स्ट बताऊंगा, ऐसे वाले प्लेयर है जो बड़े इनिंग्स कर सकते हैं। गिरीश सिंह है बैटिंग सेक्शन में, छः मैच में ईसीएस के 35 रन में सात ओवर चार wicket, differential pick Girish Singh definitely आपके लिए गाइस काम कर सकता है, क्योंकि एज अ बॉलर ये प्ले करेगा और डेफिनेटली मैं एक बॉलर को ट्राई करना पसंद करूंगा अपनी टीम में ओवर अ बैट्समैन। कौन है ये? बलविंदर सिंह। डोमेस्टिक में 10 मैच में 11 ही रन है, इग्नोर हिम क्योंकि लेस सिलेक्टेड भी है। रिंकू सिंह हाईली सिलेक्टेड, 6 मैच में 11 ओवर 3 विकेट, डिफेंशियल डिफेंशियल पिक हो सकता है। देखो डिफेंशियल ड्रॉप वाला पिक हो सकता है अगर बॉलिंग नहीं करते, बट ईसीएस में 6 मैच में 11 ओवर अच्छा माना जाएगा, तो एज अ बॉलर प्ले करेगा तो डेफिनेटली खेलेंगे तो हम लोग ट्राई कर सकते हैं। एटलीस्ट सेफर टीम के लिए ना, अगर आप सेफ टीम बनाना पसंद करते हो तो डेफिनेटली जा सकते हो इनके साथ। मैं मानता हूँ कि मैक्सिमम बॉलर लेके चलो, और अगर बॉलिंग फर्स्ट हो रहा है तो डेफिनेटली यार उस बॉलर को तो लेना ही पड़ता है। जितेंद्र कुमार बलकृष्णन हाईली सिलेक्टेड, चौदह ईसीएस मैच में ना एक सौ सत्ताईस रन, एवरेज कितना कम है देखो, एवरेज देखो चौदह ईसीएन मैच में भी 99 रन। क्या आपको लेना चाहिए? मैं मानता हूँ नहीं लेना चाहिए, ठीक है। रंजीत नारायण चौदह मैच में बाईस over, number of overs very impressive, wicket taking ability very impressive, hitting ability decent, definitely go to pick है आपके लिए। और डिफेंशियल कैप से रंजीत नारायण। अमित कुमार कुछ खास मुझे लगी नहीं, छह मैच में कुछ परफॉर्मेंस नहीं है। एंड्रू विंटर लेस सिलेक्टेड, ग्यारह ईसीएस मैच में अठारह ओवर में पंद्रह विकेट, क्या ही इनका कमाल का रिकॉर्ड, नंबर एवरेज और रन दोनों है।
बट ई में ना चार मैच में केवल सात नहीं, सात ओवर ठीक ही है क्योंकि आठ ही ओवर डाल सकता है, रन ज़्यादा है नहीं, विकेट है, आप ट्राई कर सकते हैं एंड्रू विंटर को। मैं मानता हूँ कि डेफिनेटली गो टू पिक रहेंगी क्योंकि आपको मुझे लगता है कि बॉलिंग करते हुए दिखेगा। और रिसेंटली जो डोमेस्टिक मैचेस हुए हैं ना, इस टीम के लिए लीडिंग विकेट टेकर थे एंड्रू विंटर। अब हो सकता है इस मैच में एक ओवर में 200 रन खा के जाए, कुछ भी हो सकता है, क्रिकेट है यार। लॉजिकली देखोगे तो 200 रन भी बन सकता है क्योंकि हर बॉल अगर बॉलर नो डाला तो हो सकता है। ऐसा होगा नहीं, ऐसा फैक्ट बन सकता है कभी भी, हम लोग नहीं मान सकते, बट अगर लॉजिकली देखोगे, स्टैटिस्टिकली देखोगे तो हो सकता है। तो वही बात है, एंड्रू विंटर लॉजिकली अगर देखोगे तो बॉलिंग कराएगा तो विकेट मिल सकता है। अब ऐसा हो सकता है इस मैच में इसको बैटिंग नहीं मिला, बॉलिंग में एक ओवर डाला, पंद्रह रन, नेगेटिव पॉइंट निकल गया, कुछ भी हो सकता है। बट अगर लॉजिकली देखोगे गाइस आपको लेना चाहिए और मैं मानता हूँ एज अ ऑलराउंडर अच्छा सीनियर ऑलराउंडर को ले लो, खास करके अगर बंदा बॉलिंग ज़्यादा करता है तो और ज़्यादा ले लो। टॉनी मेडेडिया, मेरा मानना है कि आप ड्रॉप आराम से कर सकते हो। निकोलस मैं टाइम वेस्ट करूंगा नहीं, यहाँ पे आप देख रहे हो ना क्रिस रेडहेड, इनका ना एज बहुत ज़्यादा है, but age guys just a number है सबके लिए, मेरे लिए भी नंबर है, बट कभी कभी फैक्ट करता है क्योंकि बहुत अच्छा बॉलर, वर्ल्ड फाइनेस्ट बॉलर, अगर सत्तर या पचहत्तर साल उम्र होगा तो डेफिनेटली उनको बॉलिंग करने में दिक्कत होगा। तो एज मैटर करता है कहीं कहीं पे, डेफिनेटली हर जगह पे नहीं। ईसीएस में नौ मैच में छः ओवर में एक विकेट निकाले है ईसीएस, और फिर से मैंने गलती लिखा, नीचे वाला ईसीएन होगा, ठीक है, माफ़ी चाहता हूँ। ईसीएन में ना इन्होंने बारह मैच में ना बीस ओवर में पंद्रह विकेट निकाला। जैसे तैसे हो इसको विकेट मिल रहा था लास्ट सीरीज में, देख रहा था क्या हो रहा था, जब इन टीम को पकड़ लो पाँच ओवर में एक सिर्फ दस रन चाहिए था ना ओपोनेंट को, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस बहुत ख़राब था क्रिस रेड हेड वाला टीम का, तो पाँच में पाँच ओवर में दस रन चाहिए था, उस कंडीशन में क्रिस रेडहेड आते थे और एक ओवर में दो विकेट यार फुल टॉस बॉल में निकाल लेते थे, या फिर इतना स्लो बॉल होता है इनका कि जो बैट्समैन है ना वो निकल के मारने का ट्राई करते हैं और गाइस बॉल बैट तक पहुंचता नहीं है, स्टंप हो जाते, कुछ ना कुछ विकेट मिल रहा था इनको। तो फिलहाल सेफर के लिए ले लो, जो जीएल लवर है, जो स्मॉल लीग में रिस्क लेना पसंद करते हैं, बैकअप के साथ जाते हैं, वो ड्रॉप रोटेट कर लेना। स्टीफन वाडेल ज़्यादा कुछ खास है नहीं, राकेश रेड्डी इग्नोर हिम। कुछ प्लेयर है जिनके ऊपर वर्क इन प्रोग्रेस चल रहा है, अगर इन्फॉर्मेशन मुझे मिलता है तो सबसे पहले आपको दे दूंगा मैं कहाँ पे, टेलीग्राम पे। डेफिनेटली मुझे नहीं लगता ज़्यादा सोचना चाहिए, कुछ और पिक्स लगेगा तो मैं आपको दे ही दूंगा डेफिनेटली अगर मिला तो, बट हाँ ऑफिशियली होना पड़ेगा, अगर ऑफिशियल नहीं मिला तो मैं नहीं देने वाला। फ्रेंडशिप से अगर देखोगे F R D Asad open आएंगे मिजू के साथ, Abdul Motin one down, Imtiaz Rana two down. अब इस टीम से जो इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है और बैटिंग से भी परफॉर्मेंस करेगा वो है ये तीन बंदा, डेफिनेटली गो टू पिक रहेंगे आपके लिए, टीम में रख के चलना है। अब देखो थोड़ा सा मैं अपना रिकॉर्ड में आता हूँ, जैसे कि मिजू रहमान ईसीएस में छः मैच में ज़्यादा कुछ रन है नहीं, अशरफुल रूपू का भी ज़्यादा रन है नहीं, ऐसे भी विकी सेक्शन में हम लोग गोलिया को ले लेंगे तो ड्रॉप कर सकते हैं। ये बैटिंग सेक्शन से एज ऑलराउंडर प्ले करेगा अब्दुल मोतीन, छः मैच में आठ ओवर में पाँच विकेट, विकेट टेकिंग एबिलिटी है इनके पास, बैटिंग से हिटिंग करा सकता है, डिफेंशियल कैप विसी वेल बॉल फर्स्ट।
मोहम्मद अलमीन ज़्यादा भी मुझे कुछ खास लगा नहीं, इवन डोमेस्टिक ओवरऑल देख लो, ईसीएस देख लो। देखो मैं ईसीएस का जब रिकॉर्ड देखा ना ना उसके बाद मुझे लगा कि यार बैटिंग सेक्शन में टॉप टॉप में है तो जनता शायद ले लेंगे, क्या मुझे इस इसके ऊपर फर्दर रिसर्च करना चाहिए? तो मैंने फर्दर रिसर्च किया और ज़्यादा रिसर्च किया, तो डोमेस्टिक में भी इनका रिकॉर्ड मुझे बहुत ही नॉर्मल सा लगा, तो मैं मानता हूँ कि नहीं लेना चाहिए। स्मॉल लीग में तो नहीं, मिनी जेल में भी नहीं, जेल खेल रहे हो तो चांस ले सकते हो। होता है ना एक आधा कोई बैट्समैन जो तीन चार पॉइंट दे के जाता है और ड्रीम टीम का पार्ट होता है, वो ऐसा होने से बात अलग है। इम्तियाज छः मैच में बारह ही रन, शब्बीर दो मैच में आठ रन, एक ओवर में एक विकेट है। मोहम्मद असाद ये अच्छे प्लेयर लग रहे हैं मुझे, छः मैच में सोलह के एवरेज से नाइन्टी फोर रन, ग्यारह ओवर में तीन wicket, definitely go to pick. Imtiaz Rana छः मैच में बीस रन है बट ग्यारह ओवर में एक विकेट। ईसीएन में दो मैच में दो ओवर, मतलब नंबर ऑफ ओवर्स अच्छे हैं। और एक और बात, रिसेंटली ना डोमेस्टिक में इम्तियाज राना का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था, जिस कारण से मैं शायद अपनी टीम में प्रेफर करूंगा Imtiaz Rana as a hitter, as a bowler, as a allrounder, ठीक है। और कैप्टनसी भी कराएगा टीम का। अशी को जुद खास है नहीं ज़्यादा। सैफुल चार मैच तीन ओवर में दो विकेट, डिसेंट है। नईम रहमान ईसीएस में एक ही मैच खेला है, दो ओवर डाला है। डोमेस्टिक में चार मैच में आठ ही ओवर डाला है, तो डिसेंट पिक हो सकता है, डिफरेंशियल ट्राई कर लेना। शब्बीर इग्नोर, अब डिफरेंशियल ट्राई करना है तो डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो क्योंकि बॉलिंग करा सकता है, ठीक है। शब्बीर हुसैन, इनामुल शमीम, अबू साइद। अब मैं मानता हूँ कि अगर इन जैसे बॉलर्स को लेना है ना, नंबर ऑफ बॉलर पहले एक बार देख लेना, अगर समझ नहीं आ रहा है तो कमेंट करके बताना आप, लाइनअप निकल के बाद मैं एक बार और देख लूँगा। बट जो, जो मुझे डेफिनेटली लग रहा है कि पाँच छः बॉलिंग ऑप्शन के साथ टीम अगर जाएगा तो उस टीम से बॉलर ट्राई करो सभी। अगर कोई टीम गाइस, और स्पेशली बॉल फर्स्ट, अगर कोई टीम गाइस सात आठ बॉलिंग ऑप्शन के साथ जा रहा है ना, उस कंडीशन में दो तीन मेन बॉलर को ट्राई करो, क्योंकि ऐसा हो सकता है आप जिस प्लेयर को ले रहे हो वो बॉलिंग ही नहीं डाला और कंप्लीट यूजलेस हो जाएगा। मेरा मानना है कि ना कोई प्लेयर अगर दो ओवर बॉल डालता है और विकेट ले जाता है, मुझे ज़्यादा बुरा नहीं लगता है। बट अगर कोई प्लेयर एक भी ओवर नहीं डालता और एक कैच पकड़ के चला जाता है, उसमें मुझे ना बहुत, मतलब मुझे वो प्लेयर लेना ही नहीं है यार। ऐसे मुझे नहीं खेलना है, मुझे लॉजिकली जाना है, जहाँ पे गाइस इंपैक्ट ज़्यादा होगा उस प्लेयर को हमें बैक करना है। कैप्टन चॉइस में मैं मानता हूँ विंटर सेफ रहेंगी, मोहम्मद असद डिसेंट है अगर बॉल फर्स्ट हुआ तो। बट मैं एक और चीज़ मैं बता रहा हूँ, असद ना रिसेंटली मैंने जितना नोटिस किया इन्होंने बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ ओवर्स नहीं डाले, तो ये बहुत ज़्यादा ओवर नहीं डालने का रीज़न गाइस क्या है मुझे नहीं पता, बट आप इनको ट्राई अपनी टीम में कर सकते हो। तो ये रहेगा गाइस मेरा फिलहाल टीम, जहाँ पे मैंने कैप्टन बनाया विंटर को, वीसी बनाया मोहम्मद असाद को, आई रना हमारे पास है, आर नारायण है, P Maderia, P Wadub, M Abdul है कि कुलदीप गोलिया, क्रिस रेडहेड है गाइस, है गाइस एन रहमान और एसोडा। तो ये रहेगा मेरा फिलहाल अपडेट। फाइनल अपडेट डेफिनेटली नहीं है, final update after toss Telegram पे मिल जाएगा। टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। एंड गाइस फिलहाल मैंने विकास को नहीं लिया, अगर चेजिंग हो रहा है उस कंडीशन में पेड्रो के जगह विकास डिफरेंशियल हो सकता है। ऐसा हो सकता है विकास जीरो करे इस मैच में, ऐसा हो सकता है इस मैच में शतक करे, बट अगर लॉजिकली देखोगे विकास बैट फर्स्ट कराएगा, सॉरी बैट सेकंड कराएगा तो गाइस ओपन कर सकते हैं, और वो अगर ओपन करेंगे तो वो अगर चल गया तो गाइस पेड्रो का काम नहीं रहेगा, अगर वो नहीं चला तो पेड्रो का काम रहेगा। ऐसे भी Kuldeep Gulia guys strong start तो देंगे ऐसा मुझे लग रहा है, तो मैं इनके फेवर में थोड़ा सा हूँ इस मैच में। कुछ और अपडेट डेफिनेटली टेलीग्राम पे आ जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो एंड चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू गाइस, मिलते हैं मैच टाइम पे।